हेलो एवरिवन बिना टाइम वेस्ट की वे मैं आपको बताती हूँ कि 2022 का जो नेट का UGC NET का रिजल्ट आया था उसका E-Certificate आ गया है उसको डाउनलोड करने के लिए आपको UGC NET official website लिखना है यह जो National Testing Agency है इस पर क्लिक करना है उसके बाद यहां पर लिखा होगा E-Certificate पर क्लिक करना है और उसके बाद आपको यहां पर लिखना है कि UGC NET या CSI या कौन सा UGC NET का आया है तो यह हमें डाउनलोड करना है और यह जो CAPTCHAD CODE दिया हुआ है वह यहां पर लिखना है 1746 उसके बाद प्रोसीड करना है अब आपको इसमें सबसे पहले इसलिए है या तो आप रोल नंबर लिखिये या application नंबर लिखिये तो application नंबर यह मैंने पहले से डाउनलोड किया इसलिए यह आ गया और डे जो भी आपका date of birth है फिर month उसके बाद year जो भी आपका यह है वह आप यहां इसमें टाइप कर दीजिए और फिर से यह आपको capture करना है 129866 और प्रोसीड तो यह एक तरह से आपका आ जाएगा नाम आ जाएगा फादर नेम या जो भी information आपने उसमें दी है और download हो जाता है फिर यह जो फाइल है जो download हो जाएगी उसको खोलने के लिए एक password होगा यह पासवर्ड protected file है तो password कैसे होगा first four letter जो आपके नाम के हैं वह capital में होंगे फिर date of birth फिर month और उसके बाद year यह दिया हुआ है और फिर आप इसको download कर लिजिए जब आप certificate को open करेंगे तो आपको यह पासवर्ड देना होगा पासवर्ड में four capital four letter आपके नाम के capital में डेट month and year थैंक यू